पे फ्रेंड्स हम जानते हैं कि फ़ोन नंबर पे ओटीपी नहीं आ रहा है। मोबाइल नंबर डालने के बाद फाइंड अकाउंट पे ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ओटीपी सेंड करने के बाद ओटीपी नहीं जा रहा है। तो पहला सोल्यूशन यही है कि फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर में फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च करना है messages by Google and friends ये वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया है तो इसे इंस्टॉल करके परमिशन अलो करके फ्रेंड्स ओटीपी रिसेंड करने का प्रयास करिए फेसबुक ओपन करके। फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मैसेजेस का अपडेट आ जाएगा। अपडेट आया है तो अपडेट करिए। अपडेट करने के बाद ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद बड़ी आसान से वहाँ से कोड सेंड करेंगे फेसबुक से, फॉरगेट करेंगे पासवर्ड को, तो बड़ी आसान से यहाँ पे आपको ओटीपी मैसेजेस आ जाएगा। फिर भी फ्रेंड्स यहाँ पे ओटीपी आपको नहीं आ रहा है तो फ्रेंड्स ऐसी स्थिति में आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको मैसेजेस के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है या सेटिंग में जाके ऐप्स में जाके वहाँ से आप मैसेंजर को फाइंड करके वहाँ से ऐप इन्फो में जा सकते हो। बट ये आसान तरीका है, यहाँ पे आपको ऐप इन्फो के आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ पे फ्रेंड्स परमिशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट परमिशन अनेबल है या नहीं ये चेक करना है। मतलब नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद एसएमएस की परमिशन ऑफ है तो यहाँ पे क्लिक करके इसे अलो कर दीजिए। बैक आ जाइए। बैक आने के बाद फ़ोन की परमिशन नहीं है तो अलो पे क्लिक करके टिक करिए एंड बैक आ जाइए। अब सबसे इंपॉर्टेंट है लोकेशन परमिशन। फ्रेंड्स ये आपको अनेबल ही रखने हैं। Allow only while using the app, इस पे ऊपर क्लिक कर सकते हैं या आस्क एवरी टाइम पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन पे टिक कर देता हूँ। तो टिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको उसी डिवाइस को यूज़ करना है जो आपने पहले लॉगिन किया था फेसबुक को। एंड वहाँ से फ्रेंड्स आपको क्या करना है, मतलब यहाँ पे आ जाना है सीधा। एंड सीधा आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर डालना है, फाइंड अकाउंट पे क्लिक करना है, बड़ी आसान से ओटीपी आपको मिल जाएगा। फिर भी फ्रेंड्स ओटीपी नहीं आ रहा है तो ऐसी स्थिति में क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी मोबाइल नंबर से आप वेरीफाई कर रहे हो वो जो मोबाइल नंबर है ना उसका सिम जो है वो दूसरे फ़ोन में डाल देना है। एंड आपको फेसबुक को ओपन करना है यहाँ से एंड यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के फाइंड अकाउंट पे क्लिक करके आगे की प्रोसेस कंप्लीट करके आप बड़े आसानी से फ्रेंड्स ओटीपी जनरेट कर सकते हो। ओटीपी आपको बड़े आसानी से मिल जाएगा एंड फेसबुक भी आपका बड़े आसानी से लॉगिन हो जाएगा। फिर भी फ्रेंड्स मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपको ओटीपी नहीं आ रहा है, ओटीपी नहीं जा रहा है, तो ऐसे स्थिति में फ्रेंड्स इसके ऑपोजिट आपको करना है। अगर आपने फ्रेंड्स किसी और के फ़ोन में अपने सिम को डाला है तो वो अपने फ़ोन में डालिए फ्रेंड्स एंड उसी डिवाइस को यूज़ करें जो आपने पहले यूज़ किया। एंड ऐसे स्थिति में फ्रेंड्स आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, फाइंड अकाउंट पे क्लिक करेंगे, अकाउंट सिलेक्ट करेंगे तो वहाँ पे फ्रेंड्स बड़ी आसानी से जो आपका कोड है वो डायरेक्टली डिटेक्ट हो जाएगा, जिससे फ्रेंड्स आपका आईडी डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगा। फिर भी फ्रेंड्स यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद फाइंड अकाउंट पे क्लिक करने के बाद ओटीपी नहीं जा रहा है तो ऐसे में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे अपने मैसेजेस को ओपन करना है एंड यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करके स्पैम एंड ब्लॉक के फोल्डर को चेक कर लेना है। तो यहाँ पे भी आपको वो ओटीपी वाला मैसेज शो हो सकता है। तो यहाँ से फ्रेंड्स ओटीपी कॉपी करके वहाँ पे जाके पेस्ट करके फ्रेंड्स अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो। फिर भी फ्रेंड्स ओटीपी नहीं आ रहा है तो यहाँ पे कई बार यहाँ पे आपने ओटीपी सेंड करने का प्रयास किया, मतलब रिसेंट कोड के ऊपर क्लिक किया एंड एक दिन में फ्रेंड्स पाँच से दस बार फ्रेंड्स आपने ये प्रोसेस की, तो ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स यहाँ पे 48 आवर्स की लिमिट भी लग जाती है। तो यहाँ पे दो दिन यहाँ पे कम से कम आपको वेट करना है। उसके बाद यहाँ पे आप ट्राई करेंगे मोबाइल नंबर डाल के आ, सेंड करेंगे फ्रेंड्स, ओटीपी बड़ी आसानी से सेंड हो जाएगा। फिर भी ओटीपी नहीं आ रहा है तो ऑप्शन और एक है, वो है सर्च बाय ईमेल इंस्टेंट, मतलब ईमेल का यूज़ कर सकते हो, ईमेल के द्वारा अपने फेसबुक को लॉगिन कर सकते हो। फ्रेंड्स फिर भी यहाँ पे ओटीपी सेंड नहीं हो रहा है, मतलब ओटीपी कहीं पे भी आपको शो नहीं हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद फ्रेंड्स फेसबुक के ऊपर लॉन्ग प्रेस करिए एंड ऐप इन्फो के ऊपर क्लिक करिए। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी परमिशन के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको चेक करना है फ्रेंड्स, फोन की भी परमिशन यहाँ पे अलो है या नहीं, ये जरूर चेक करना। और एक बात फ्रेंड्स, यहाँ पे नियर बाय डिवाइस ये ऑप्शन होता है तो इससे भी अनेबल कर दीजिए। ओके, अनेबल करने के बाद यहाँ पे ये प्रोसेस आपको फिर से कर लेनी है, मतलब यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के या ईमेल आईडी डाल के फ्रेंड्स यहाँ पे आपको चेक कर लेना है। एग्जांपल मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दिया, मैं फाइंड अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे और भी तरीके, जैसे कि यहाँ पे मेरे सामने यहाँ पे आ गया गूगल अकाउंट डायरेक्टली शो हो रहा है। तो फ्रेंड्स मैं अपने आईडी को डायरेक्टली विदाउट एनी कोड के लॉगिन भी कर सकता हूँ, मतलब ईमेल आईडी मुझे शो होने वाला है। मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे नया पासवर्ड डालने का ऑप्शन है। मैं जैसे यहाँ पे पासवर्ड डालता हूँ तो फ्रेंड्स डायरेक्टली मेरा आईडी है वो डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगा। फिर भी फ्रेंड्स यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आ रही है तो यस मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और कुछ जानकारी जानना चाहते हो और कुछ अकाउंट रिकवरी मेथड जानना चाहते हो, वैसे आई बटन पे वीडियो चेक कर सकते हैं। वैसे फ्रेंड्स कोई वीडियो नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। वीडियो हेल्प लगा तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करना। वैसे सब्सक्राइब कर लिया है तो कमेंट भी ज़रूर कर लेना। ओके, अब जाते जाते स्क्रीन के ऊपर कोई भी अकाउंट रिकवर आपको करना है तो प्लेलिस्ट है, चेक कर सकते हैं। कोई वीडियो नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.